नमस्कार दोस्तों, मैं सारिका पंकज हाजिर हूँ एक बार फिर से nirman IAS के Audio Article को लेकर। आज का विषय है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल। आपको सबसे पहले ये बता दें कि इसमें हम किन किन मुद्दों पर चर्चा करेंगे। पहला होगा खाद्य श्रृंखला क्या है, दूसरा है खाद्य श्रृंखला के पोषण स्तर क्या हैं, तीसरा है खाद्य श्रृंखला के प्रकार क्या हैं, चौथा पारिस्थितिक पिरामिड क्या है, पांचवा कौन सा पिरामिड किसी पारितंत्र की पोषण संरचना का वास्तविक चित्र प्रस्तुत करता है, छठा है खाद्य जाल की परिभाषा, सातवां है लीडमैन का 10% का नियम, आठवां UPSC प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न। तो आइए सबसे पहले समझते हैं खाद्य श्रृंखला क्या है। खाद्य श्रृंखला विभिन्न प्रकार के जीवधारियों का क्रम है जिसके द्वारा पारितंत्र में हरित पादपों से ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। हरे पादपों द्वारा निर्मित खाद्यों से प्राप्त ऊर्जा को विभिन्न जीवों के क्रमवार अन्य जीवों को खाने और स्वतः भी खाए जाने को खाद्य श्रृंखला कहते हैं। उदाहरण के तौर पे देखें, घास टिड्डा द्वारा खाया जाता है, टिड्डा को मेढक खाता है, मेढक को सांप खाता है, सांप को बाज या चील खाता है। खाद्य श्रृंखला में प्रत्येक सोपान पोषण स्तर कहलाता है। उपरोक्त उदाहरण में घास प्रथम तथा बाज पंचम पोषण स्तर का प्रतिनिधित्व करता है। खाद्य ऊर्जा स्थानांतरण की इस प्रक्रिया के दौरान ऊर्जा तंत्र में से उष्मीय ऊर्जा के रूप में क्षय हो जाती है और अगले पोषण स्तर के लिए उपलब्ध नहीं हो पाती। अतः श्रृंखला में सोपानों की संख्या 4 से 5 तक सीमित हो जाती है। खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित पोषण स्तरों की पहचान की जा सकती है। पहला, स्वपोषी। ये पारितंत्र के अन्य सभी जीवों के लिए भोजन का उत्पादन करने वाले हैं। इनमें अधिकतर हरे पादप आते हैं और अकार्बनिक पदार्थ को सौर ऊर्जा की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान जिस दर से विकिरण ऊर्जा संचित होती है उसे सकल प्राथमिक उत्पादन जीपीपी ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्ट कहा जाता है। इसे कुल प्रकाश संश्लेषण द्वारा कुल स्वांगीकरण भी कहा जाता है। सकल प्राथमिक उत्पादकता का एक भाग पौधों के द्वारा अपने उपापचय के लिए उपयोग कर लिया जाता है। शेष भाग पौधों के द्वारा नेट प्राथमिक उत्पाद एनपीपी नेट प्राइमरी प्रोडक्ट के रूप में संचित कर लिया जाता है, जो उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध रहता है।
शाकाहारी, ऐसे जंतु जो प्रत्यक्ष रूप से पौधों को खाते रहते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी कहलाते हैं, जैसे कि कीड़े मकोड़े, पक्षी, कृतंक और जुगाली करने वाले जंतु। मांसाहारी, ऐसे जंतु जो शाकाहारी जंतुओं का भक्षण करते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं और यदि वह मांसाहारी जंतुओं का भक्षण करते हैं तो तृतीय उपभोक्ता कहलाते हैं, जैसे कि मेढक, कुत्ता, बिल्ली तथा बाघ। सर्वाहारी, ऐसे जंतु जो पौधों और जंतु दोनों का भक्षण करते हैं, उदाहरण के तौर पे सुअर, भालू तथा मनुष्य। अपघटक, ये प्रत्येक पोषण स्तर में जीवों के मृत अवशेषों का भक्षण करते हैं तथा पोषक तत्वों के पुनर्चक्रण में सहायता करते हैं, उदाहरण के तौर पर जीवाणु तथा कवक। खाद्य श्रृंखलाएं दो प्रकार की हैं। पहला है चारागाह वाली खाद्य श्रृंखलाएं। ये श्रृंखलाएं उन हरे पौधों से आरंभ होती हैं जो शाकाहारी और मांसाहारी जंतुओं के लिए खाद्य उत्पन्न करते हैं। दूसरा है अपरद खाद्य श्रृंखलाएं। ये श्रृंखलाएं मृत कार्बनिक पदार्थ तथा उन मृत जीवी जीवों से आरंभ होती है जो प्रोटोजोन तथा मांसाहारी जंतुओं के लिए भोजन उत्पन्न करते हैं। पारितंत्र में दोनों श्रृंखलाएं परस्पर संयोजित हो जाती हैं तथा वाई के आकार की खाद्य श्रृंखला बनाती हैं। ये खाद्य श्रृंखलाएं दो प्रकार की हैं। पहला उत्पादक शाकाहारी मांसाहारी, दूसरा उत्पादक अपर्दहारी मांसाहारी। खाद्य जाल क्या है? FOOD WEB किसे कहते हैं? पारितंत्र में पोषण स्तर रैखिक नहीं होते, वरन ये एक दूसरे से संयोजित होते हैं और खाद्य जाल का निर्माण करते हैं। इस प्रकार खाद्य जाल किसी पारितंत्र में एक दूसरे से संयोजित खाद्य श्रृंखलाओं का एक नेटवर्क है। एक जंतु विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं का सदस्य हो सकता है। खाद्य जाल किसी पारितंत्र ऊर्जा प्रवाह का सबसे अधिक यथार्थ मॉडल है। पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव रेखीय होता है। क्रमवर्ती पोषण स्तरों में ऊर्जा प्रवाह की मात्रा में ह्रास होता है। खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल के प्रत्येक सोपान में जीवों द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा इसके स्वयं के उपापचय और अनुरक्षण में भी प्रयुक्त होती है और शेष ऊर्जा अगले पोषण स्तर को हस्तांतरित होती है। पारिस्थितिक पिरामिड, इकोलॉजिकल पिरामिड क्या है? पारिस्थितिक पिरामिड किसी पारितंत्र में पोषण स्तरों का आलेखीय निरूपण है। इनकी आकृति पिरामिड की तरह होती है और ये तीन प्रकार के होते हैं।
उत्पादक पिरामिड के आधार की रचना करते हैं और पिरामिड की अनुवर्ती श्रेणियां शाकाहारी, मांसाहारी और शीर्षस्थ मांसाहारी स्तरों को दर्शाती हैं। पहला है संख्या पिरामिड। नंबर पिरामिड किसे कहते हैं? ये प्रत्येक पोषण स्तर में जीवों की संख्या को दर्शाता है। उदाहरण के लिए देखें, घास के मैदान में घास की संख्या घास को खाने वाले शाकाहारी जंतुओं की तुलना में अधिक होती है और शाकाहारी जंतुओं की संख्या मांसाहारी जंतुओं से अधिक होती है। कुछ मामलों में संख्या पिरामिड उल्टा भी हो सकता है, अर्थात शाकाहारी प्राथमिक उत्पादकों से अधिक होते हैं, जैसे कि अनेकों इल्लियां और कीट एक ही वृक्ष से भोजन प्राप्त करते हैं। दूसरा है जीव द्रव्यमान पिरामिड, बायोमास पिरामिड। ये प्रत्येक पोषण स्तर पर खड़ी फसल के कुल जीव संहति को दर्शाता है। खड़ी फसल का जीव संहति किसी दिन हुए समय में सजीव पदार्थ की मात्रा है। इसे ग्राम या यूनिट क्षेत्रफल या किलो कैलोरी एकांक क्षेत्रफल के द्वारा व्यक्त किया जाता है। अधिकतर स्थलीय पारितंत्रों में जीव संहति का पिरामिड सीधा होता है, जबकि जलीय परितंत्रों में जीव संहति का पिरामिड उल्टा हो सकता है। उदाहरण के तौर पे तालाब में पादप प्लवक मुख्य उत्पादक है। इनका जीवन चक्र बहुत छोटा होता है और बहुत तेजी से नए पौधे इनकी जगह ले लेते हैं। अतः किसी दिए हुए समय में इनका कुल जीव संहति इन पर आश्रित शाकाहारी जंतुओं की तुलना में कम होता है। आइए अब समझते हैं ऊर्जा पिरामिड, एनर्जी पिरामिड किसे कहते हैं। ये पिरामिड प्रत्येक पोषण स्तर पर ऊर्जा की कुल मात्रा को दर्शाता है। ऊर्जा को किलो कैलोरी, एकांक क्षेत्र, एकांक समय, K C A unit area unit time अथवा कैलोरी एकांक क्षेत्र, एकांक समय, C A L unit area unit time के द्वारा व्यक्त किया जाता है। ऊर्जा पिरामिड कभी भी उल्टे नहीं होते। लीडमैन का 10% का नियम क्या होता है, आइए समझते हैं। पारितंत्र की पोषण संरचना से यह स्पष्ट हो जाता है कि क्रमवर्ती पोषण स्तर में ऊर्जा का ह्रास होता है। इसके दो कारण हैं। पहला है, प्रत्येक पोषण स्तर में उपलब्ध ऊर्जा का एक भाग श्वसन में नष्ट हो जाता है या उपापचय क्रियाओं में प्रयुक्त हो जाता है। दूसरा है, ऊर्जा का एक भाग प्रत्येक रूपांतरण पर नष्ट हो जाता है, अर्थात जब ऊर्जा निम्न पोषण स्तर से उच्चतर पोषण स्तर में जाती है तो ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में नष्ट हो जाता है। निम्नतर पोषण स्तर के द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा तथा उच्चतर पोषण स्तर को स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा का अनुपात पारिस्थितिक दक्षता कहलाता है। इन पारिस्थितिक दक्षताओं को सर्वप्रथम 1942 में लिंडमैन ने परिभाषित किया था और 10% का नियम प्रस्तुत किया।
अर्थात यदि स्वपोषी 100 कैलोरी का उत्पादन करते हैं तो शाकाहारी जीवों को 10 कैलोरी तथा मांसाहारी जंतुओं को एक कैलोरी उपलब्ध होगी। यद्यपि विभिन्न पारितंत्रों में थोड़ा अंतर हो सकता है तथा पारिस्थितिक दक्षताओं का परास 5 से 35 प्रतिशत है। खाद्य श्रृंखलाओं के अध्ययन का महत्व क्या है? पहला है, ये पारितंत्र के विभिन्न जीवों की अन्योन्याय क्रियाओं और पोषण संबंधों को समझने में सहायक होता है। दूसरा है, ये पारितंत्र में ऊर्जा प्रवाह और पदार्थों के परिसंचरण की व्याख्या भी करता है। तीसरा, ये पारितंत्रों में जैव आवर्धन की परिकल्पना को समझने में सहायक होता है। अब आखिर में आ चुका है प्रश्न UPSC प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न, और प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला, पारितंत्र में पोषण स्तर रैखिक नहीं होते, वरन ये एक दूसरे से संयोजित होते हैं और खाद्य जाल का निर्माण करते हैं। दूसरा है, पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव रेखीय होता है। सही कूट का चयन करें। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक न ही दो। Audio Article में दिए गए प्रारंभिक परीक्षा प्रश्न का सही उत्तर आपको अगले दिन कमेंट बॉक्स में पिन मैसेज में दिया जाएगा। इसके साथ ही आप पीडीएफ को भी नेक्स्ट डे nirman IAS के टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। तो दीजिए इजाज़त, नमस्कार।